गूड मॉनिंग दोस्तों मैं पारस्यादव आपका स्वगत करता हूँ आपके अपने फेवरेट यूटूब चैनल फैन ब्लेज पर आशा करता हूँ आप सब स्वस्त होंगे और मस्त होंगी आज मैं आप कले फैन पिलिज की और से लेकर आया हूँ एक और इंटरस्टिंग म वजे शिख जय स्टेडियम अबू धापीमी यह मैच अस्टेडिय के लिए डूओ डाई होगा अगर उन्हें नेक्स्ट रामड में कौलिफाइब करना है तो उन्हें वेस्ट इंडिस को हरालत में हराना होगा और वेस्ट इंडिस आल्रेडी टूर्नमेंट से भार होगी है उनके लिए मैच सेल्फ रिस्पेक्ट के लिए होगा इससे पहले हम आज होने वाले मैच के बारे में बात करें दोस्तों मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूँगा अगर आपने हमारी यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लीजिए और साथ घंट इंस्टाग्राम, पेस्बूक और टेल्गरम के लिंक्स भी बिलेंगे जिनको आप जुरूर जोइन कर लीजिए फोर आलनी इंफोर्मेशन अब चलते हैं अपने मैच प्रिवी उपर अब उधापी की पिछ की बात करें दोस्तो तो बैट्टिंग फ्रेली ट्रैक के सथ इनिशेल है पेसर को रहते हैं लेटर और फास्ट बोलर जो विरेशन यूज करते हैं और स्पिनर्स को इस पिछ से अच्छी खासी मदद मिलती है लास्ट आउन मैचों की बात करें टी ट चेंग सेंडे मैच मैक्सिमम जीते हैं इस में पर तो आज का मैच डे मैच है जो टीम पहले बैटिंग करें अगर अस्टेलिया पहले बैटिंग करें तो उनके मेन रिस्पिनर और बोलर लाइक जो जो सेजल वूड कॉपनी टीम में जरूर रखें आपको समालीग और ग्रे का कॉमबो अपनी टीम में रखें अब बात करते हैं वैदर की वैदर सनी रहेगा विद मैक्सिमम टेंप्रेचर उफ 30 डिग्री सेल्सियस वैन टोप परफोर्मर की बात करें दोस्तों इस वैन पास टेलेक तरज से टोप परफोर्मर है क्लें वैक्षमल जिसने तीन मैच च करना है कुछ खास लेकिन बोलिंग से भी कंट्रिब्यूट कर सकते हैं उनको यहां खेल लेका अनुबव है ग्रैंड लिग की आपके कैप्टन वाइस कैप्टन की चोईस रहेंगे स्टिवन समीद ने एक मैच में यहां पैंटिरम नए पैंथिस के एवरेस से आपकी ग्रै अब बात करते हैं वेस्ट इंडिस की तरह से इस वैन्यू पर पफोर्मर है शिम्रोन हैटमायर जिन्होंने एक मैच में कैसी रन नए कैसरी की एवरेस से ग्रैंड लिग की पंट पिक होंगे निकॉलोस पूरन ने इस वैन्यू पर दो मैच में बास्टरम नए करतिस की शां अब बात करते हैं दोस्तों दोनों वामद मैचिस रिकोड्स की दोनों से माच मेजी मैच मैसे एक मैच घिता वेस्ट- इन्रीजी अपने रान की तरब से वांबप में चीज़ में बैटिंगे टोप परफॉर्मर है स्टीवन स्मीथ एरन फिंच ग्लैन मैक्सल मार्कर स्टोनिस मिचल मार्स बोलिंग से केन रिचर्टसन मिचल स्टार्क एडम जांपा ने अच्छा परफॉर्म किया वेस्ट इंडीज की तरफ से बैटिं के बात करें दोस्तों तो 16 मैच खेले के दोन टीमों के बीच में आप तक 6 मैच अस्टेलिया ने जीते हैं ओवराल वेस्ट इंडीज फेवरेट है लेकिन रिसेंट फॉर्म वेस्ट इंडीज का कफी खराब जल रहा है तो इस मैच में आप अस्टेलिया को फेवरेट दोस्तों तो 16 जुलाइक को लास्ट मैच खेला गया दा दोनों टीमों के बीच में जहां वेस्ट इंडी ने 16 रंग से जीता हसी लिए थी वेस्ट इंडीज की तरफ से टोप परफॉमर रहे थे एंड्रे रसल दिन और टीन विकेट लिए थे और एमिलिविच ने 79 रंड की चांदर पारी खेली थी और एक विकेट लिया था वहीं अस्टेलीक तरफ से एरन विंच ने 24 रं और मिचल मार्स ने 30 रं के साथ दो विकेट का योगदान अपनी टीम के लिए था एडम जंपर ने भी दो विकेट लिया थे मिचल मार्स आपके लिए आज की ग्रेंड जीता अस्टिल के थी जहां एरन विंच ने 35 रं की शांदर पारी खेली थी और अगेन मिचल मार्स ने 25 रं के साथ तीन विकेट लिये थे और एडम जंपर ने दो विकेट लिये थी और वहीं वेस्ट इंडिस की तरफ से इवें लिविस ने 31 रं का योगदान दिया लैंड अब बात करते हैं दोस्तों हैट टो परफोर्मर की अस्टेलिया की तरफ से ओवराल हैट टो परफोर्मर है दोंडी मों की जब तक मुकाबले के लेंगे अब तक उसमें डेविड वार्नर सेकेंड हाइस रं स्कोरर रहे हैं नो मैच्चों में 311 रं मनाए हैं 34 की सांदर है थे तालिष की चांदर एवरेस है है स्कोर है 75 और पांच में आठ विकेर्ट लीए हैं गयारां की शांदर मार्ट ने's साथ मैच्छों में साथ में साथ में पैठ लीइए घर और से बात करेंगे दोस्तों और एट टो परफोर्मर की क्रिस वास्कुर है सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर सपैसली पहले बैटिंग करते हैं तो ड्वेन ब्रावो का यह लास्ट मैच होगा इंटरेशनल क्रिकेट में तो पहले बोलिंग करते हैं तो 102 विकेट यह लेते दिखाई दे सकते हैं आपको डैथ में बोलिंग करते हैं इन्होंने 12 मैचों में 206 विकेट लिए हैं ग्यारा की सांदर एवरे से काईरन प्लाड ने 10 मैचों में 20 विकेट लिए हैं 12 की आवरे से हैं तो यह ग्रैंड लिग की कैटिम वेस्ट विकेट लिए हैं अब बात करते हैं दोस्तो दोनों टीमों के प्रोबबल 11 की दोनों की टीमों की प्रोबबल 11 इस पर का रहेगी मस्ट भी करेंगे हमारी डेविड वर्नर एरन फिंच ग्लेन मैक्स्वेल मिचल स्टार्क एडम जंपा जोस हेजलूर मिचल मास पहले बैटिंग करते हैं तो ग्रैंड लिग की डिफिरेंशल कैप्न वेस्ट कैपिंग की इस रहेंगे इनका हैट्वे रिकॉर्ड का फिक शांदार है और स्टीवन स्मिथ अगर आप टोप उडर से एरेंविच यह डिव राउन को करते हैं और स्टीवन सिम्थ चेज करते हैं तो यह आपकी ग्रैंड लिग की डिफिरेंशल पिक होंगे और पैट को मिंस अगर पह मज़ प्रेंगे एमि लिविस जिनका है ठीक है निकलो पुर्ण जिनका वैनिट रिकॉर्ड काफी शांदार है हमारी एक्स मज़ प्रेंगे रहेंगे अगर लीग टीम में खेलते हैं तो आप होल्डर वाल्स में स्मालीक और ग्रैंड लीग टीम में रूटेट कर सकते हो व ग्रेंड लिग की पंट पिक की बात करेंगे दोस्तों क्रेस गेल अगर पहले बैटिंग करते हैं तो आप एक दो टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राइग कर सकते हैं और रोस्टन चेज अगर आप टोप ओडर वेस्ट इंडिस का मिश्ट करते हैं आपकी स्टार्क के अगें स्ट्रगल रहा है स्पैसली ओड़ाई किर्केट में जहां 49 बोलों पे महज 27 अनमना पाएं एविन लिविस और दो बार मिश्टन ट्राइग करें तो उस्टीमे भी इविन लिविस को ट्रॉप करें जोस हेजल वुड के खिलाब भी इविन लिविस ने 5 बोलों पे मातर 6 अनमना के अपना विकेट दिया है तो मिचल स्टार को जोस हेजल विविस को ट्रॉप करने का रिस्क ले सकते हैं किर्स गेल का भी जोस हेजल वुड के खिलाब स्ट्रगल रहा है एकिस बोलों पे महज 28 अनमना है और दो बार उनका विकेट हेजल वुड ने लिया है निकल्स पुरान को एडम जामपा ने काफी स्ट्रगल कराया है बीस बोलों पे मातर 12 रंदे के उनका विकेट लिया है काइरन प्लोड को पैट कॉमिस ने डेथ बोलिंग में काफी ठंग किया है 49 बोलों महज 38 रंदे के तीन बार उनका विकेट लिया है और एडम जामपा ने भी 53 बोल पे 95 रंदे के दो विकेट लिया है तो पैट कमिंग्स को काइरन प्लोड से दिक्कत है अगर आप पैट कमिंग्स को कैप्टन वाइस कप्टन ट्राइग कर रहे हैं तो उस्टे में आप काइरन प्लोड को ड्रोप कर सकते हैं अब बात करते हैं अस्टीले के बैट्समें का वेस्ट इंडिस बोलर के खिलाफ मैच अप की एरन फिंच का हेडन फाल्स के खिलाफ काफ विश्ट्रगल रहा है चोदव बोलों पे माता तेरा रंदेख के तीन बार उनका विकेड हेडन वाल्स ने लिया है अगर वेस्ट इंडिस के फेवरों में टीम आप बनाते हों हेडन वाल्स को एज ये कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राइक करते हैं तो एरन फिंच को आप उस टीम में ड्रोप कर सकते हैं अब अगर एंडिस रसे लोड़ और हेड्रोवाल को आप टीम में इसे कैपन वाइस कैप्टन ट्राइक करते हैं उसमें आ अब एरन फिंच को ड्रोप कर सकते हैं अब देखते हैं दोस्तों क्या रहीग हमारे कैप्टन वाइस कैप्टन की चोइश इस मैच्स के लिए स्टेल हैं की तरह से Safe Captain West Captain की चोज़ रहेंगे Glynne Maxwell, Mitchell Stark, Different Captain West Captain की चोज़ रहेंगे Aaron Finch, Adam Jampa, Mega Jail Captain West Captain की चोज़ रहेंगे David Warner, Josh Hazelwood और Mitchell Mars में इसको ये, अब बात करते हैं West Indies की, West Indies की Safe Captain West Captain की चोज़ रहेंगे Anthony Russell, Nicholas Poran, Different Captain West Captain चोज़ रहेंगे Aaron Lewis, Roaston Chase, Mega Jail Captain West Captain चोज़ रहेंगे DJ Bravo, Chris Gale, और Head and Walls में इसको ये, अब बात करते हैं Strategies की, Australia clear favorite Reagas match को जितने के लिए, Small League और Head to Head Contest में आपको 6-5 का बैलेंस को रहेंगे करना चाहिए जाहाँ, आपको Inform All-Rounder को as a Captain West Captain रहेंगे करना चाहिए, अब देखते हैं क्या रहेंगे हमारी बलेबाजी Tentative, Teams, टीम में रहेंगे समाली गोर Head to Head के लिए हमारी विकेट कीपर है निकुलास पूरन, बैट्समेन है डेविड वर्णर, एरन फिंच, आर्लोंडर है रोस तंचेस, ग्लेन मैक्सवल, डीजे ब्रावो, अंद्रे रसल, बोलर्स हैं, जोस हेजलूड, एडम जांपा, मिचल स्टार्क, हेडन वाल्स, कैप्टेंसी की डेविड वर्णर को, वाइस कैप्टेंसी की मिचल स्टार्क को, इसमें हमने इविन लिविस्ट को ड्रोप करने गरेज के लिया है, आप डीजे ब्रावो कोई जगे, इविन लिविस्ट को भी टीम मिले सकते हैं, टीम टू की बात करें, यह रहेगी मेगा जियल के लिए, विकट की पर है निकलास पूरन, बैट्समें हैं, रहेंगे स्टीवन स्मिथ, डेविड वर्नन, एविन लिविस्ट, आरोंडर्स हैं, जेशन होल्डर, ग्लेन मैक्शल, अंद्रे रसल, बोलर्स हैं, जोस हेज़ुरूट, पैट कुमिन्स, मिचल स्टार्क, हेड़न वर्स केप्टेंसी के अंद्रे रसल को, वैस केप्टेंसी के गिलेन मैक्शल को, उमीद है दोस्तों, आपको आज के वीडियो अच्छा लगा होगा, मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए खेलते रहें, जीते रहें, मच्चाते रहें, टेंक्यू,